हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियोस को मिस ना करने के लिए बेल आइकॉन भी दबा लें और इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, ये हमारी सेवन्थ की NCERT का जो हिस्ट्री का लेसन है, ये उसका लास्ट लेसन है। तो हमने इससे पहले लगभग सारा सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, सी टेट हो या पी टेट हो या फिर कोई और भी स्टेट टेट हो। तो दोस्तों, ये हमारा आज का जो दसवां लेसन है, इसके बाद हम करेंगे जो आधुनिक भारत का इतिहास है, जो मॉडर्न हिस्ट्री है, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हम आज का जो लास्ट लेसन है उसको कर लेते हैं। तो हमारा आज का लेसन कौन सा है? EIGHTEENTH-CENTURY POLITICAL FORMATION की जो हमें 18वीं शताब्दी में जो हमें नए बदलाव देखने को मिले हैं, ठीक है ना। तो जब आपको याद होगा कि जब मुगल जो राजा था, ठीक है, कौन था वो? औरंगजेब, ठीक है, वो लास्ट था जो सबसे शक्तिशाली था, ठीक है। तो उसके, उसकी मृत्यु के बाद आप देखते हैं कि यहाँ पर जितने भी लेटर मुगल का जो पीरियड आया, तो इस यहाँ के जो आप कह सकते हैं शासक थे वो बड़े कमज़ोर थे, ठीक है। वो दूसरे जो इंडिपेंडेंट जो लोग खड़े हो रहे थे बार बार, तो वो उनका सामना कर नहीं पाए, ठीक है ना। तो इनका आप कह सकते हैं कि आपको छोटे-छोटे जो भी नए-नए राजनीतिक जो लोग थे वो आपको उभरने को मिले, तो उन्हीं के बारे में हम डिस्कस करेंगे वो कौन थे, जैसे कि जाट हो गए, सिख हो गए, राजपूत हो गए, और भी काफ़ी लोग थे, तो उन्हीं के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये आपका वैसे जो हमने पहले चैप्टर पढ़, पढ़ चुके हैं उससे ये कॉरिलेट होकर ही चलेगा, आपने कनेक्ट करते हुए चलना है, ठीक है। तो चलिए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। आपने हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पर एक मैप दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो जो आप जगह देखेंगे वो इस चैप्टर में यूज़ होने वाली हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लाहौर देख सकते हैं, लाहौर की लोकेशन यहाँ पर है, मैं यहाँ से रेड पर मार्क कर रहा हूँ। जोधपुर यहाँ पर देख सकते हैं, आपको पता ही होगा, राजस्थान तो सुना ही होगा आपने। आप यहाँ पर पानीपत और यहाँ पर दिल्ली, ठीक है ना। पानीपत की लड़ाई हुई थी ना, सबसे पहली लड़ाई किनके बीच में हुई थी, ठीक है, आपको याद होना चाहिए। और यहाँ पर दिल्ली और यहाँ पर जयपुर है, और यहाँ पर आपको भरतपुर दिखाई दे रहा होगा, आगरा, ग्वालियर, यहाँ पर आपको भोपाल, ठीक है, मालवा वाला रीजन है यहाँ पर। यहाँ पर आपको गुजरात दिखाई दे रहा है, और यहाँ बंगाल है, मुर्शिदाबाद, लखनऊ, और यहाँ पर अवध। अब देख लेते हैं यहाँ पर मराठास का यहाँ पर राज हुआ करता था, ठीक है। यहाँ पर पूना, यहाँ पर पूना है, हैदराबाद यहाँ पर है, और यहाँ पर ये पूरा हैदराबाद वाला यहाँ पर रीजन आपको दिखाई देता है, ठीक है ना। तो ये एक मैप की बात रह गई। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ पर आपको जो किंगडम देखने को मिलती हैं, तो 1765 में आपको ये देखने को यहाँ पर पता लगता है कि जो ब्रिटिशर्स यहाँ पर आ गए थे, ठीक है ना। तो जब यहाँ पर जब अंग्रेज आए भारत में, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने धीरे धीरे यहाँ पर कब्जा करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसा कह सकते हैं कि कुछ भारतीय लोगों की भी बहुत ज़्यादा गलतियाँ रहीं, ठीक है, ये आपस में इनकी बनती नहीं थी। बहुत सारे कारण हैं कि जो अंग्रेज़ थे यहाँ पर अपना कब्जा करने में बिल्कुल ही सक्सेसफुल हो गए थे। तो यहाँ पर उन रीजंस को भी देख लेते हैं। तो 18वीं शताब्दी में यहाँ पर बहुत से जो लोग थे यहाँ पर आना शुरू हो गए थे ईस्ट से, ठीक है। तो जो मुगल का काल था, यहाँ पर कुछ ऐसे शासक हुए जिन्होंने आप ऐसा कह सकते हैं कि जो आर्ट था या फिर कल्चर था उसको इतना डेवलप किया कि उन्होंने तो जो ईस्टर्न लोग थे, ठीक है, जो वेस्टर्न लोग थे, वो इधर खींचे चले आए, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह इनका जो रास्ता वो धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया। आपको यहाँ पर एक पार्ट्स दिख रहे होंगे, ठीक है, नॉर्थन सर, यहाँ पर आपको ये दिख रहा है ना जहाँ पर मैंने रेड मार्क्स किया है, ठीक है, रेड मार्क किया है। यहाँ ये वाली जो आपको साइड दिख रही है, यहाँ पर जो शुरू शुरू में जो अंग्रेज़ थे उन्होंने यहाँ पर इस पर कंट्रोल कर लिया था। तो यहाँ पर अगर हमने देखा ही था कि जो हमने पहले चैप्टर पढ़े थे तो सतारह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी वहाँ पर। फिर उसके बाद उसके बाद क्या हुआ कि सतारह सौ इकसठ में पानीपत की लड़ाई हुई थी और उसमें क्या हुआ था, जो अहमद शाह दुरानी था वो जीत गया था। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि जो यहाँ पर इनके विवाद होते रहते थे, जो मुगल लेटर मुगल एम्पायर था, उनके किन किन के साथ यहाँ पर आप कह सकते हैं विवाद होते रहते थे, इनके बारे में भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर अपने चौथा चैप्टर याद होगा तो जो मुगल एम्पायर था तो उस टाइम पर उनका जो एम्पायर था, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा डेवलपमेंट करने लग गया था, ठीक है, उस टाइम पर। तो सतारहवीं शताब्दी की बात हो रही है ये। तो यहाँ पर बहुत सारे कारण थे कि यहाँ पर कि उनका साम्राज्य डिक्लाइन करने लग गया बहुत ही जल्दी, ठीक है। पहले तो वो बहुत ही ज़्यादा सक्सेस कर रहे थे, बट धीरे धीरे क्या हुआ कि यहाँ पर बहुत सारे आप फैक्टर्स देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारे कारण थे कि जो औरंगजेब था उसने यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सभी से दुश्मनी कर ली थी, ठीक है ना। जैसे कि आप मराठास को ले लें या फिर सिख को ले लें, जाटों को ले लें या फिर राजपूतों को ले लें, तो इनमें आप अगर देखेंगे तो ना तो ये औरंगजेब था अपनी जो वहाँ पर आप कह सकते हैं इंडिपेंडेंट जो गवर्नर ये नियुक्त किया करता था, तो इंडिपेंडेंट ही वो रहे, उन्होंने खुद को राजा घोषित कर दिया, ठीक है, और इनकी बातों को मानने से इनकार कर दिया, ठीक है। तो इनमें आप ऐसा भी समझ सकते हैं कि जो सत्ता की होड़ थी वो लगी सी रहती थी, तो इसलिए इनके इन्हीं सब बातों के कारण इनका जो साम्राज्य था वो बाद में ज़्यादा देर तक टिक टिक नहीं पाया और औरंगजेब के टाइम जो जितने भी शासक आए वो ज़्यादा शक्तिशाली थे नहीं, ठीक है। तो इसलिए ये इनका जो शासन था वो बहुत ही जल्दी गिर भी गया था। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, तो यहाँ पर जिन्होंने ये प्रॉब्लम क्रिएट की थी वो कौन-कौन लोग थे, जैसे कि इनकी बातों का मानने से इनकार कर दिया गया। जैसे कि यहाँ पर आपको जो किसान देखने को मिलते हैं, जमींदार आपको देखने को मिलते हैं, तो इन्होंने विरोध कर दिया था। अब आप पूछेंगे इन्होंने विरोध क्यों कर दिया था, क्योंकि इनका ही तो शोषण किया जा रहा था। जो भी वहाँ पर आप कह सकते हैं मनसबदार नियुक्त किए गए थे। अब आपको मनसबदार याद होना चाहिए, जो जिनकी हायर पोजीशन रैंक हुआ करती थी, उनको कुछ एक ज़मीन का टुकड़ा दे दिया जाता था कि आप यहाँ से क्या करेंगे, इनसे कर इकट्ठा करेंगे। तो किसानों से इतना ज़्यादा कर इकट्ठा किया जाने लग गया कि उनके पास कुछ बचता ही नहीं था, इतनी ज़्यादा पिटिएबल कंडीशन हो गई थी। तो उनका आप कह सकते हैं आर्थिक रूप से शोषण होने लग गया था। तो उन्हों वो क्या करते अब, उन्होंने फिर उनके विरुद्ध विरोध कर दिया, ठीक है ना, तो विद्रोह कर दिया उनके खिलाफ। तो इसके कारण भी आप कह सकते हैं कि जो इनकी सत्ता थी वो इनसे छीनी जाने लगी। मतलब कि हर जगह ऐसे विद्रोह आपको देखने को मिलते थे। और यहाँ पर जो मुगल एम्परर हुआ करते थे औरंगजेब के बाद, ये अपनी जो पॉलिटिकल या फिर इकोनॉमिक अथॉरिटी थी वो इनके अंडर जो भी गवर्नर हुआ करते थे या फिर आप कह सकते हैं मुखिया हुआ करते थे, ये ना अपने आप में खुद को इनके अंडर वो आना ही नहीं चाहते थे, ठीक है। धीरे धीरे वो भी अपने आप को आज़ाद घोषित करते गए। जैसे कि मान लीजिए कोई दिल्ली से मुगल सल्तनत का कोई पर्सन है, ठीक है, और यहाँ पर हैदराबाद में या फिर अवध में या फिर वेस्ट बंगाल बंगाल में कोई राज कर रहा है, ठीक है, उसके अंडर, तो वो क्या करते थे, वो बहुत ही ज़्यादा कोशिश किया करते थे कि जो उनका कंट्रोल है हम पर बिल्कुल ही ना रहे, ठीक है ना। तो इसका मतलब यही हुआ कि जो भी उन्होंने उनसे कर इकट्ठा करना है, ठीक है, वो अपनी मर्जी से करते थे, ठीक है। जो भी उनके अंडर, मतलब ये है कि जो दिल्ली के अंडर जो यहाँ पर, जो दिल्ली पर जो मुगल का जो सल्तनत में वहाँ पर बैठा हुआ होता था पर्सन, जो राज कर रहा होता था, उसके अंडर जितने भी वहाँ पर गवर्नर जाते थे, तो वो क्या करते थे, वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते थे कि जो दिल्ली वाला पर्सन है, जो शासक है, उसका इंटरफेरेंस हमारे कामों में ना हो, ठीक है। तो इसीलिए उन्होंने जितने भी जासूस वगैरह होते थे या फिर कोई भी विद्रोह करता था उनको वो कुचल देते थे। और यहाँ पर जो भी यहाँ पर की जाती थी खेती, ठीक है, तो यहाँ पर एक बात यहाँ पर बताई हुई है। तो यहाँ पर जो आप किसान देखते हैं वो भी कुछ ज़्यादा ही लोन ले लिया करते थे, ठीक है। तो लोन लेने के कारण क्या होता था, तो जब ये फसलें उगाते थे तो उनकी फसलों को फिर जब वो बेचते थे, ठीक है, इतने उनके पैस, पैसे बचते नहीं थे और उनको जो पैसे वापस लिए होते थे वो लोन भी तो चुकाना होता था, तो इसके कारण वो उनको लोन भी दे दे नहीं पाते थे। तो इसके कारण वो एक जाल में फंस जाते थे, ठीक है। वो कौन सा जाल था, डेट के जाल में, ठीक है। तो इसके कारण वो वहाँ के जो आप कह सकते हैं जो भी वहाँ पर पीजेंट हुआ करते थे, ठीक है, और आप कह सकते हैं कि सभी की जो वहाँ पर स्थिति थी वो बहुत ही ज़्यादा दयनीय थी, ठीक है। अगर पैसा आएगा नहीं वहाँ की सरकार को या फिर जो भी वहाँ का राजा था, तो वो जो अपना देश है या फिर जो अपना राज्य है उसको कैसे चलाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर यही एक बात बताई हुई है। और यहाँ पर हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो ईरान का एक रूलर हुआ करता था, ठीक है, उसका क्या नाम था, उसका नाम था नादिर शाह, उसका नाम था, ठीक है ना। तो इसने ना दिल्ली पर बड़े ही बार क्या कह सकते हैं कि हमले किए थे, ठीक है। अगर हमें एक हमला देखें तो सतारह सौ उनतालीस में, 1739 में इसने एक हमला किया था और इसने बहुत सारा जो धन था, आप ऐसा कह सकते हैं जो सोने के सिक्के होते हैं, ठीक है, लाखों रुपए कहता है यहाँ से भारत से ये लाखों के सोने सिक्के जो भी यहाँ पर आप कह सकते हैं वो सारे यहाँ से भारत से उठाकर अपने वहाँ ले गया था। और यहाँ पर आप और भी देख सकते हैं जो एक अफगान का रूलर हुआ करता था जिसका नाम था अहमद शाह अब्दाली, ठीक है ना। इसने नॉर्थ इंडिया पर, उत्तरी भारत पर लगभग पांच बार हमले किए थे 1748 से लेकर 1761 तक, 1748 टू 1761 तक इसने ना आप कह सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे हमले किए थे। नादिर शाह का एक अटैक था, उसको भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो नादिर शाह आपको पता है ना ईरान का था, तो जिसने दिल्ली में 1739 पर हमला करके बहुत सारा धन लूट लिया था। तो एक बार हम नादिर शाह के बारे में भी देख लेते हैं। तो नादिर शाह का एक जो इसने हमला किया था, इसकी है ना एक यहाँ पर एक आप कह सकते हैं कि एक हमें डॉक्यूमेंट मिला है, तो इसमें यही बात बताई हुई है कि यहाँ पर एक आपको एक पहले सबसे पहले पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी कि 1739 में आप पोर्ट्रेट ऑफ नादिर शाह की उसकी पिक्चर दिखाई हुई है। तो यहाँ पर बताया हुआ है कि जब इसने नादिर शाह ने दिल्ली पर अटैक किया था तो उसकी सिचुएशन उस टाइम पर दिल्ली की क्या थी? तो इसने ना जो भी वहाँ के मुगल का जो खजाना था उसने उसको बहुत ज़्यादा लूटा, लगभग साठ लाख रुपए, ठीक है, साठ लाख रुपए। अब 1739 की बात है ये, ठीक है, तो आप उस समय सोच सकते हैं कि उस समय ये इतनी 1739 में ये 60 लाख रुपीस कितने ज़्यादा हो, ज़्यादा होते होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर उसने लगभग कहते हैं कि हजारों सोने के सिक्के होंगे जो वहाँ पर ले गया, और ये लगभग एक करोड़ का जो आप कह सकते हैं सोने का इतना सारा सामान था, और लगभग 50 करोड़ तक के जो और भी जो हीरे जवाहरात होते हैं, ठीक है, वो यहाँ से लेकर यहाँ वो अपने वहाँ पर ले गया, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे कि एक मयूर सिंहासन हुआ करता था, ठीक है ना, पीकॉक थ्रोन हुआ करता था, इसको भी ये वहाँ पर ले गया था ईरान में। और यहाँ पर हमें एक और यहाँ पर बात देखने को मिलती है कि जो नादिर शाह था इसने इस तरह कितनी तबाही मचाई थी, ठीक है। तो ये सभी बातें यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं। तो ये सारा इससे इसके कारण यहाँ पर हो क्या रहा था, under severe pressure from all side the empire was further weakened by competition among the different group of nobles, कि यहाँ पर इन्हीं के कंपटीशन के कारण, ठीक है, क्योंकि अब होड़ भी तो लगी होगी ना यहाँ पर जीतने के लिए, क्योंकि एक बार तो नादिर शाह वैसे ही लूट कर चला गया, और यहाँ पर और भी बहुत सारे आपको कंपटीटर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आपस में ही लड़ते रहते थे, ठीक है। इसके कारण क्या हुआ कि ये जो सभी लोग यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड होने को देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये अलग-अलग भागों में बट गए। आप अगर देखेंगे ईरानीज और तुरानीज, ठीक है, ये भी बारी-बारी से क्या करते थे कि भारत में हमला करते थे, चले जाते थे। और इसी के कारण क्या हुआ कि जो ईरानी और तुरानी थे, ठीक है, इन लोगों ने, आप कह सकते हैं कि इन लोगों ने ना एक पपेट राजा होता है ना, कठपुतली राजा, ठीक है, वो कठपुतली शासक होता है कि उसके इशारों पर ही जो सारे काम करे, तो यहाँ पर बैठाकर चले गए थे, ठीक है। और इन शासकों पर इनका पूरा कंट्रोल होता था, अगर वो उनकी बात ना माने तो उनकी हत्या करवा देते थे। तो इनकी हत्या के जो आप कह सकते हैं कि हमें एक एग्जाम्पल भी देखने को मिलती है कि इनका ह्यूमिलेशन किया गया था। जैसे कि दो मुगल शासक हुआ करते थे, एक था फारूक सियार और एक था आलमगीर टू, ठीक है, जिन्होंने राज किया था 1713 से लेकर 1719 तक, और जो आलमगीर टू था उसने 1754 से लेकर 1759 तक, ठीक है, 1759 तक, ठीक है, इनमें क्या राज किया था, इनकी हत्या करवा दी गई थी, ठीक है ना। और यहाँ पर एक अहमद शाह भी हुआ करता था, ठीक है, ये भी कठपुतली शासक हुआ करते थे, और शाह आलम टू था, इनके भी आंखें फोड़ दी गई थी, अहमद शाह और शाह आलम टू की। 1759 टू 1860 शाह आलम का टाइम था, और अहमद शाह का टाइम का कितना था, 1748 टू 1754, ठीक है। इनकी आंखें फोड़ दी गई थी क्योंकि ये अपनी इन, उनकी बातों को शायद ना मान, मानते होंगे, ठीक है, तो इसलिए इन्होंने क्या कर दिया था, क्योंकि ये कठपुतली शासक थे तो ये कुछ भी कर सकते थे, ठीक है। जो भी यहाँ पर नादिर शाह आपको देखने को मिलता है या अहमद शाह अब्दाली, तो इन्होंने इनकी आंखें भी फोड़ दी थी। अब हम देखते हैं नए नए राज्यों का गठन कैसे शुरू हो गया। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं कि जब मुगल यहाँ पर सल्तनत थी वो अब धीरे धीरे खत्म होने लग गई। तो यहाँ पर आपको जो लेटर मुगल वाले जो भी थोड़े बहुत आप गवर्नर कह सकते हैं या फिर कुछ भी सूबेदार थे जो भी यहाँ पर आपको पर्सन देखने को मिलते हैं जो राज कर रहे थे तो अठारहवीं शताब्दी में, तो यहाँ पर इनको भी अलग अलग पार्ट में आप बटे हुए देखते हुए आपको देखने को मिल रहे थे, ठीक है। वो खुद को इंडिपेंडेंट घोषित करते थे। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर जो भी आपको स्टेट देखने को मिल रहे थे, ठीक है, इनको तीन भागों में आप बढ़ता हुआ देख सकते हैं। एक तो ऐसे थे जिनको आप कह सकते हैं कि जो मुगल हुआ करते थे, ठीक है, जैसे कि state that were old Mughal province की जो ओल्ड मुगल जो आप कह सकते हैं कि जो पुराने प्रांत हुआ करते थे मुगलों के, जैसे कि अवध हो गया, बंगाल और हैदराबाद। इनकी हम थोड़ी सी डिटेल स्टडी भी करेंगे कि इनमें क्या क्या आपको बदलाव देखने को मिले। तो यहाँ पर क्या हुआ, ऑल्दो एक्सट्रीमली पावरफुल कि ये बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली थे, बट एक खुद को आज़ाद आज़ाद भी घोषित किया करते थे कि स्वतंत्र अपने आप को दिखाते थे। और यहाँ पर आपको जो भी रूलर हुआ करते थे इनका क्या था, state did not break the formal ties with Mughal emperor की जो भी दिल्ली में आपको यहाँ पर कोई भी जो शासक हुआ करता था, ठीक है, इनके टाइज हुआ करते थे कि इनके साथ, इन्हीं लोगों के साथ, हैदराबाद, अवध और बंगाल। आप ऐसा समझ सकते हैं कि यहाँ पर कुछ गवर्नर नियुक्त कर दिए जाते होंगे और उनको इनकी बातें माननी पड़ती थी। और यहाँ पर दूसरे नंबर पर आपको यहाँ पर कुछ ऐसे स्टेट्स देखने को मिलते थे कि जिनको आज़ादी इंजॉय करने को मिलती थी मुगल्स के अंडर, जैसे कि उनको वतन या जागीर्स वाली जो ज़मीनें हुआ करती थी वो दे दी जाती थी, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ बहुत सारे राजपूत भी देखने को मिलते हैं। तो हमने ये भी डिस्कस किया हुआ था कि जो आपको राजपूत या फिर कई राजपूतों ने मुगलों की जो शक्ति थी उसको स्वीकार कर लिया था कि हाँ भी आप ज़्यादा शक्तिशाली हैं, और उनके अंडर ही इन लोगों ने आप कह सकते हैं कि उनके दरबार में ही काम करना शुरू कर दिया था। और यहाँ पर लास्ट जो तीसरा ग्रुप आता है, इसमें क्या आता है कि यहाँ पर जो लास्ट ग्रुप है इसमें आपको ऐसे स्टेट्स देखने को मिलते हैं जैसे कि मराठाज हो गए, सिख हो गए, या फिर और भी जैसे कि जाट हो गए, ठीक है। तो इनके इनके जो रिलेशन थे, ठीक है, वो इनके साथ अच्छे नहीं थे, क्योंकि जो मुगल थे, आप अगर औरंगजेब की ही बात कर लें तो उसने ना यहाँ पर बहुत सारी गलत चीज़ें कर दी थी इनके साथ, ठीक है। इसके कारण इन लोगों का जो गुस्सा था वो इनके खिलाफ, मुगलों के खिलाफ बहुत ज़्यादा था। अब हम बात कर लेते हैं द ओल्ड मुगल प्रोविंस, ठीक है, जो मुगलों का जो प्रांत हुआ करता था पुराना, उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक ओल्ड मुगल प्रोविंस हुआ करता था अठारहवीं शताब्दी में, ठीक है। इनमें से तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, वही अभी हमने ऊपर देखा ही था, अवध, बंगाल और हैदराबाद, ठीक है ना। तो अवध, बंगाल और हैदराबाद, तो इनको high Mughal nobility who had been governor और अ लार्ज प्रोविंस की ये इसमें आपको जो भी आपको जो दूसरे मिलते थे, गवर्नर मिलते थे, वो इनके अंडर ही काम किया करते थे। तो सबसे पहले सादत खान एक हुआ करते थे, सादत खां अवध में राज अवध का हुआ करता था, और एक था मुर्शिद कुली खां, ठीक है, ये बंगाल का, आपको ये याद रख लेना है। असफ जहां ये कहाँ का था, ये हैदराबाद में, ठीक है। तो ये तीनों यहाँ पर राज कर रहे थे, ठीक है। तो आपने एक बार और से ये देख लेते हैं, सादत खां अवध से, मुर्शिद कुली खां बंगाल से, असफ जहाँ हैदराबाद से। तो इन तीनों को मनसबदारी, ठीक है, मनसबदारी आपको याद है कि नहीं याद है कि कुछ हाई पोजीशन हुआ करती थी, ठीक है, अकबर के टाइम में, तो उनको यहाँ पर मनसबदारी पोजीशंस दी हुई थी, ठीक है, तो जिनके कारण इनको इतनी जो शक्तियाँ थी वो इंजॉय करने को मिल रही थी। तो असफ जहाँ, तो हमने ये भी देखा था ना कि उसमें कितने ज़्यादा पद हुआ करते थे, कितने ज़्यादा रैंक हुआ करते थे। तो यहाँ पर जो असफ जहाँ और मुर्शिद कुली खां हुआ करते थे, ठीक है ना, असफ जहाँ हैदराबाद, मुर्शिद कुली खां बंगाल। तो इनको यहाँ पर इनकी जो जात रैंक थी वो थी सात हज़ार। अगर हम बात करें सादत खां की, इसकी थी छः हज़ार, ठीक है, इनसे थोड़ी सी कम थी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे हैदराबाद की। तो हैदराबाद की हम देख लेते हैं। तो हैदराबाद में निज़ामुल मुल्क वही असफ जहाँ, आपको असफ जहाँ यहाँ पर देखने को मिलता है, फाउंडर ऑफ हैदराबाद स्टेट, ठीक है, यहाँ पर 1724 से लेकर 1748 तक इसने राज किया था। तो ये बहुत ही पावरफुल आप कह सकते हैं कि most powerful member at the court of Mughal emperor Farrukh Siyar. तो यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हुआ करता था। तो ये क्योंकि मुगल एम्परर जो फारूक सियार था वही था ना, इसके अंडर सब काम कर रहे थे। तो यहाँ पर इसका भरोसा देखकर इसको क्या कर दिया गया था, सबसे पहले तो इसको जो अवध था, ठीक है, अवध पर आप कह सकते हैं चार्ज दे दिया गया कि हाँ भी तुम जाओ अवध पर राज करो, ठीक है, अच्छे से जो भी हमारी सत्ता है, जो भी हमारे अंडर है, जो भी प्रशासन है उसको अच्छी तरह से चलाओ। इसके बाद क्या हुआ, पर बाद में इसको दक्कनी वाले पार्ट में, ठीक है, डेक्कन में, लगभग ये डेक्कनी पार्ट में तो आपका हैदराबाद ही आ गया ना, तो यहाँ पर इसको ट्रांसफ़र कर दिया गया था। और यहाँ पर आपको जो भी मुगल गवर्नर यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है, 1720 से लेकर सतारह सौ बाईस तक असफ जहाँ, यहाँ पर इसने ना पॉलिटिकल और फाइनेंशियल जो एडमिनिस्ट्रेशन था इसको कंट्रोल में यहाँ पर कर लिया था। और यहाँ पर इसने बहुत सारे राजनीतिक बदलाव किए, जैसे कि असफ जहाँ ने यहाँ पर जो भी स्किल्ड लेबर सोल्जर हुआ करते थे, ठीक है, अपने प्रशासन में इनको शामिल शामिल कर लिया। नॉर्थ इंडिया से वो सारे सोल्जर लेकर आया करता था और इनको नए नए मौके दिए, इनको मनसबदार हुआ करते थे ना, उसको अपॉइंट कर लिया अपने ही दरबार में। इसके बाद इसने क्या किया, इसने ना यहाँ पर बहुत ही सभी चीज़ों को अच्छे से देखा और जो भी यहाँ की सारी जो पावर थी इसको अपने हाथों में ले लिया। और इसने क्या किया, जो हैदराबाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मराठाओं के खिलाफ लगातार ये भी संघर्ष करते गए, ठीक है, इनको आप कह सकते हैं कि इनको हराने की कोशिश करते रहते थे। और यहाँ पर आपको एक the Maratha to the west and with the independent Telugu warriors की यहाँ पर एक तेलुगु वॉरियर्स भी हुआ करते थे, जो चीफ्स हुआ करते थे, मुखिया हुआ करते थे, यहाँ पर इनके साथ भी युद्ध किया करते थे। और निजामुल मुल्क का एक एम्बिशन था, ठीक है, कि यह प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धा रखता था कि ये ना जो भी वहाँ का आप कह सकते हैं कि जो कोरोमंडल कोस्ट के पास जितने भी कपड़े प्रोड्यूसिंग एरियाज़ हैं ना, जो भी टेक्सटाइल प्रोड्यूसिंग एरियाज़ हैं, ठीक है, वहाँ पर इसका कंट्रोल रहे। और इसने क्या किया था, in the east were checked by British who are becoming increasingly powerful in that region. But ये सब वहाँ पर ब्रिटिशर्स के होने के कारण इसकी जो ये आप कह सकते हैं इस पर रोक लग गई थी, ठीक है, ये कर नहीं पाया था। तो यहाँ पर अब हम बात करेंगे अवध की, ठीक है, उसकी आपने अब बात कर ली थी, उसको उसने क्या क्या मेन जो काम किए थे। तो यहाँ पर बुरहानुल मुल्क सआदत खां यहाँ पर था, ठीक है, अपॉइंटेड था सूबेदार अवध में, 1722 की बात है, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्टेट हुआ करती थी तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंस ये भी इसकी हुआ करती थी यहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अवध एक प्रोस्परस रीजन था। इसका क्या मतलब है कि एक थोड़ा सा ज़्यादा विकसित वाला आप कह सकते हैं रीजन था, ठीक है। यहाँ पर आप अगर देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर जो गंगा के जो मैदान है वो भी आपको देखने को मिलते हैं। मतलब तो ये हुआ कि यहाँ पर आपको जो फसल है, ठीक है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से उगाई जा सकती है यहाँ पर, ठीक है, उपजाऊ शक्ति बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर इसको जो कर मिलता होगा वो भी बहुत ज़्यादा होगा, मतलब पैसे की कमी नहीं होगी, ठीक है। तो ये वाला area north India and Bengal के बीच बीच में पड़ता है। और यहाँ पर जो बुरहानुल मुल्क था, ये इसने और भी जो इसको सिर्फ एक काम नहीं दिया हुआ था कि इसको सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव ही कंट्रोल नहीं था, जैसे कि ये सूबेदारी का भी, दीवानी का भी और फौजदारी का। दीवानी का मतलब कि जो भी फाइनेंशियल काम हुआ करते थे, फौजदारी जैसे कि जजमेंट वाले काम हुआ करते थे कानून से संबंधित, ये सारे काम इसके हाथ में दिए हुए थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर और भी इसके सारी बहुत ज़्यादा आप कैसा कह सकते हैं कि रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके ऊपर थी। अब हम बात कर लेते हैं बुरहान, सबसे पहले यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ये ये कौन है? सादत खान है, बुरहानुल मुल्क सादत खान। तो यहाँ पर जो बुरहानुल मुल्क था, बुरहानुल मुल्क, इसने और भी क्या किया कि जो मुगलों का प्रभाव था, ठीक है, क्योंकि ये काम तो मुगलों के अंडर ही कर रहे थे ना, जो भी हम अभी तीन राज्य डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो मुगलों के अंडर जो काम कर रहे थे, तो इन्होंने क्या कहा, इन ये इन ये हमेशा कोशिशें करते रहते कि कहते करते रहते थे कि जो भी मुगल हैं उनका प्रभाव हम पर ज़्यादा ना पड़े, ठीक है। तो इससे इसने क्या किया था, जो भी आप कह सकते हैं जागीरदार हुआ करते थे जो मुगलों द्वारा अपॉइंट किए जाते थे, ठीक है, तो वो इनको घटाने की कोशिश करते रहते थे। और इनकी जो जागीर हुआ करती थी, मान लीजिए कि इनको इतनी ज़मीन दे दी गई, ठीक है, कोई भी जागीर जो कि मुगलों द्वारा नियुक्त किए गए हैं, ठीक है ना, तो इनको घटाकर थोड़ा सा और थोड़ा सा और घटा दिया इसने, ठीक है, घटाकर उनकी सैलरी कट कर दी, ठीक है। तो यहाँ पर इसने अपने वहाँ पर बंदे थे, ठीक है, जो भी इसके लॉयल हुआ करते थे वो उनको यहाँ पर लगा देते थे, जो भी यहाँ पर आपको खाली पोजीशंस देखने को मिल जाती हैं। तो इसके क्या हुआ, जो कंट्रोल था किनका, जो आप कह सकते हैं कि दिल्ली से जो भी राजा वहाँ पर कंट्रोल करता था, उनका जो कंट्रोल था वो धीरे धीरे आप कह सकते हैं कि घटना शुरू हो गया था। और इसने और भी क्या काम किए थे, he seize number of Rajput जमींदारी, इसकी जो राजपूत जमींदारी है इसको इसने भी सीज कर लिया था, अपने कब्जे में ले लिया था। और जो भी बहुत सारी जो खेतीबाड़ी वाली ज़मीनें हैं, ठीक है, वो भी इसने क्या किया था, खुद को अपने कब्जे में यहाँ पर ले लिया था, जो अफगान और रोहिलखंड की जो ज़मीनें थी। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर और भी आपको बातें पता देखने को मिलती हैं कि जो यहाँ पर जो स्टेट हुआ करते थे वो बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट रहा करते थे किन पर, जो यहाँ पर बैंक बैंकर्स हुआ करते थे या फिर जो महाजन्स हुआ करते थे, ठीक है। तो इससे क्या होता था, यहाँ पर जो लोकल बैंकर्स थे वो क्या करते थे, guaranteed the payment of this contracted amount to the state. तो यहाँ पर जो स्थानीय साहूकार हुआ करते थे, जो बैंकर्स थे, ठीक है, वो गारंटी देते थे कि स्टेट को, मतलब कि वहाँ का जो भी गवर्नर होगा उसको हम टाइम टू टाइम पेमेंट करते रहेंगे। तो ये भी यहाँ पर आपको बातें देखने को मिलती हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर बंगाल की, ठीक है ना। तो बंगाल की अब हम बात करेंगे तो बंगाल में कौन था, यहाँ पर मुर्शिद कुली खां आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर उसको नायाब बनाकर भेजा गया था, तो ये यहाँ का गवर्नर हुआ करता था इस प्रांत का। और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो मुर्शिद कुली खां था, इसने क्या किया था कि इसकी पावर जैसे जैसे बढ़ती गई, ये और जो जगह थी इसको भी अपने कब्जे में लेता गया। और यहाँ पर जैसे कि रूलर्स था हैदराबाद और अवध का, जैसे कि उन लोगों ने भी तो जो अपना प्रभाव था, ठीक है, ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश की, जो वहाँ के अवध और वहाँ पर जो हैदराबाद वाला रीजन था, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि जो मुगलों का जो प्रभाव है वो ज़्यादा ना पड़े। तो इसने भी वही यहाँ पर कोशिश की कि जो उनका जो प्रभाव है वो ज़्यादा बढ़े ना, और इसका जो प्रभाव है वही ज़्यादा यहाँ पर बना रहे। जैसे कि लोगों को नियुक्त कर दिया, खुद के लोगों को यहाँ पर इसने नियुक्ति दे दी। तो यहाँ पर ये ऐसे काम भी ये भी किया करता था। इन एफर्ट टू रिड्यूस, तो मुगलों का जो प्रभाव था उसको घटाने के लिए इसने क्या किया, ही transferred all the Mughal jagirs to Odisha, कि जो भी यहाँ पर आपको जो मुगलों के जागीरदार हुआ करते थे इनको ओडिशा में भेज दिया, ठीक है। और यहाँ पर इसने क्या किया, order a major reassessment of the revenue of Bengal. तो यहाँ पर जो भी पहले टैक्स इकट्ठा किया जाता था उसको थोड़ा सा उसमें बदलाव करने को कहा गया, और जो भी यहाँ पर रेवेन्यू लिया जाता था कैश के रूप में उसको अब और भी सख्ताई से यहाँ पर जमींदारों से लिया जाने लगा। तो अब क्या हुआ कि जैसे कि ज़मींदारों को तो ज़्यादा पैसे देने पड़ते थे, तो ज़मींदारों को यहाँ पर पैसे उधार लेने पड़ते थे। किससे? जो भी यहाँ पर आप कह सकते हैं बैंकर होते थे। मान लीजिए कि आपको पैसे देने हैं किसी को, ठीक है, आपसे कहा गया कि भी मुझे महीने में तो दस हज़ार चाहिए ही चाहिए। अब आपकी सैलरी इतनी है ही नहीं, आपकी सैलरी समझ लीजिए नौ हज़ार है, आपको नौ हज़ार ही मिल रहा है, तो आप वहाँ को उसको कैसे देंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा समस्या आने वाली थी, क्योंकि अगर आप नहीं देंगे तो फिर भी उसका क्या कह सकते हैं, गुस्सा झेलना पड़ेगा। तो इसके कारण जो यहाँ पर ज़मींदार हुआ करते थे इनको उधार पैसे लेने पड़ते थे इनको देने के लिए, ठीक है। तो ये पैसे दे नहीं पाते थे और इनको अपनी ज़मीनें भी बेचनी पड़ती थी। तो ये भी आपको यहाँ पर बातें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर जो भी रीजनल स्टेट यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी में यहाँ पर आपको धीरे धीरे यहाँ पर उभरते हुए देखने को मिलते हैं ज़मींदारों में। तो ठीक है, यहाँ पर आपको जो स्टेट और जो बैंकर हुआ करते थे, जो भी राज्य और यहाँ पर जो साहूकार हुआ करते थे, इनमें आपको भी एक रिलेशन है वो भी आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर एक अलीवर्दी खां हुआ करता था, ठीक है, अलीवर्दी खां जिसने राज किया सतारह सौ चालीस से लेकर सतारह सौ छप्पन तक, 1742 1756। इसके काल में भी आप देखेंगे कि जो जगत सेठ नाम का एक पर्सन हुआ करता था, साहूकार हुआ करता था, वो भी काफ़ी आप कह सकते हैं कि उसको भी बहुत लोग वहाँ पर जानते थे, उसकी बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी थी, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम मोटे तौर पे देखें तो यहाँ पर जो भी आपने ऊपर से पढ़ा, ठीक है, उसमें हमने एक थ्री कॉमन चीज़ें देखेंगे, जैसे कि अवध, बंगाल और हैदराबाद की हमने बात की, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप इन तीनों स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन ऐसा कह सकते हैं कि एक सिमिलैरिटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो भी यहाँ पर जो लार्जेस्ट स्टेट हुआ करते थे, ये सभी क्या करते थे, यहाँ पर आपको जागीरदारी सिस्टम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपको तीनों जगहों पर आपको जागीरदारी सिस्टम देखने को मिलता है। और सेकंड में यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलता है कि जो टैक्स कलेक्शन का काम है वो आपको थोड़ा थोड़ा सा बदला हुआ देखने को मिलता है, ठीक है ना। इन्होंने फिर अपने अपने हिसाब से ये सारे काम किए। और यहाँ पर जैसे कि इजारदारी अभी हमने देखा था। और तीसरी बात देखेंगे तो ये जो तीनों यहाँ पर जो राजा थे, ठीक है, जो भी शासक थे, इन्होंने अपने जो संबंध थे, ठीक है, संबंध जो यहाँ पर जो साहूकार हुआ करते थे इनके साथ बढ़ाने की कोशिश की, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या करते थे, दिस पीपल लैंड मनी, ये उधार दिया करते थे रेवेन्यू फार्मर्स को, जो भी यहाँ पर आपको किसान देखने को मिलते हैं, और उनको लैंड जो होती थी, जो ज़मीनें होती थी, एज अ सिक्योरिटी देख, लेने देखने को मिल जाती थी। जैसे कि आपको कहीं उधार चाहिए पैसे, तो आप क्या करते हैं, आप कहते हैं कि चलो यार मेरे पास ये फ़ोन है या मेरे पास ये अंगूठी है या फिर समथिंग कुछ भी हो, आप दे देते हैं, कहते हैं कि चलो अगर आपको मैं लोन नहीं दे पाया तो आप इस चीज़ को बेचकर पैसे ले, आप जो भी बनते होंगे उसको रख लेना। तो इसी तरह इनका हाल भी था कि अब वो पैसे दे नहीं पाते थे और इस तरह ये जो ज़मीनें थी इनको ये लेते गए। तो यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे जो राजपूत थे, ठीक है, उन्होंने तो जो सूजरेंटी थी, सूजरेंटी में क्या होता था कि जो मुगलों के साथ एक टाई अप कह सकते हैं या फिर एक ऐसी ट्रेटी साइन कर ली गई थी मुगलों के साथ कि अगर आपको उनकी जो शक्ति थी उसको मान लेते थे, ठीक है। फिर एक सिर्फ मेवाड़ राज्य ऐसा बचा था जिसमें आपको एक राणा प्रताप देखने को मिलते हैं, जिन्होंने क्या कह दिया था कि भी मैं नहीं तुम्हारी शक्ति को मानता, और इन्होंने 1572 में, ठीक है, 1572 में एक राजगद्दी थी उसको हासिल कर लिया था। अब हम बात करेंगे अब वतन जागीर ऑफ द राजपूत, ठीक है। अब हम राजपूतों की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे राजपूत राजा देखने को मिल जाते हैं। कौन कौन सी जगह पे, जैसे कि अंबर हो गया, जोधपुर हो गया, ठीक है, अंबर, जोधपुर, जिन्होंने आप कह सकते हैं कि जो मुगल हुआ करते थे उनके अंडर भी ये काफ़ी काम कर चुके थे और इनको बहुत सारी ऑटोनॉमी, ठीक है, आज़ादी यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। जो भी यहाँ की वतन जागीर हुआ करती थी, मैं जैसे कि इनको कोई स्पेसिफिक जगह दे दी गई और इनको कहा गया कि आप जो करना है करो, ठीक है, बस आप हमारे कह सकते हैं कि छत्रो छाया में आप यहाँ पर राज कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे जो रूलर्स आपको देखने को मिलते हैं, इन्होंने क्या किया, फिर इनकी भी तो जो महत्वाकांक्षा थी वो बढ़ने को मिल, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, ठीक है। अगर आपके पास कोई चीज़ है, ठीक है, आपके अगर आप कि आपके पास अगर एक साइकिल है, ठीक है, तो आप, आप सोचते हैं कि यार मेरे पास अब बाइक आनी चाहिए, बाइक आने के बाद आप कहते हैं कि मेरे पास कार आनी चाहिए। फिर आपकी जो ऐसी तरह जो सोच है, मतलब ये कि आपके अंदर जो लालच है वो कभी ख़त्म नहीं होता है। तो इसी तरह इनके में भी था कि इनको जो भी जो जगह दे दी गई कि आप यहाँ पर आज़ादी से कंट्रोल कर सकते हैं, तो इन्होंने सोचा कि हमें तो और जगह चाहिए, तो इन्होंने जो भी वहाँ का जो राज्य का विस्तार था वो धीरे धीरे बढ़ाते चले गए। तो यहाँ पर एक अजीत सिंह नाम के यहाँ पर एक रूलर थे, ठीक है, शासक थे जोधपुर के, ये भी इसी काम में आपको देखने को मिलते हैं कि वो भी यहाँ पर जो मुगलों का जो कोर्ट हुआ करता था इनमें काम करते थे। और यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा प्रभावी जो राजपूत फैमिलीज भी हुआ करती थी उनको भी यहाँ पर सूबेदारी का काम दिया गया था, ठीक है, जैसे कि गुजरात और मालवा का।
एक यहाँ पर राजा अजीत सिंह हुआ करते थे जोधपुर के, ठीक है, इनको भी गवर्नरशिप ऑफ गुजरात की मिली थी। और सवाई सिंह यहाँ के राजा हुआ करते थे ऑफ अंबर, ये भी गवर्नर हुआ करते थे मालवा के, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे ऑफिसेज मिल जाते हैं जिनको यहाँ पर offices were renewed by emperor Jahandar Shah, ठीक है। जहांदर शाह को यहाँ पर एक ऑफिस मिला था 1730 में। तो इन्होंने और भी बहुत सारी कोशिश की कि बहुत सारी जो टेरिटरीज हैं इनको अपने राज्य में यहाँ पर मिला लिया जाए, इनको और बढ़ा जाए, ठीक है। ना नागौर एक यहाँ पर आपको और जगह यहाँ पर देखने को मिलती है, Nagaur was conquered and annex to the house of Jodhpur की जो यहाँ पर जो नागौर था इसको भी जोधपुर में मिला लिया गया था, ठीक है। While Amber seize large portion of Bundi, कि जो अंबर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो उन्होंने बूंदी की जो जगह थी इसको भी अपने कब्जे में मिला लिया था। जो सवाई सिंह, सवाई राजा सिंह यहाँ पर जो राजा था, ठीक है, इसने भी जो कैपिटल थी, ठीक है, capital at Jaipur and given the Subedari of Agra in 72। तो इसने इसको कैपिटल बना दिया था और इसको जो सूबेदारी है आगरा की ये 72 में यहाँ पर मिल गई थी। और यहाँ पर बहुत सारे आप मराठा कैंपेन्स भी देख सकते हैं जो कि राजस्थान में चलाए गए थे 1740 में, ठीक है। Put several pressure on this principalities and check their further expansion, कि यहाँ पर जो मराठा हुआ करते थे, ठीक है, इन्होंने बहुत सारे आप कह सकते हैं कि कैंपेन चलाए, ठीक है। तो दूसरों को क्या करते थे ये कि थोड़ा सा प्रेशराइज करने के लिए। और यहाँ पर आपको बहुत सारे राजपूत के मुखिया देखने को मिलते हैं जिसे चीफ्टन्स कहते हैं, ठीक है। इन्होंने बहुत सारे यहाँ पर किले बनवाए थे और ये सेंटर हुआ करते थे, ठीक है, पावर का, जो भी शक्ति का प्रदर्शन हुआ करता था इन्हीं जगहों से देखने को मिलता है। और इन्हीं जगहों को आप कह सकते हैं कि जो बहुत ज़्यादा फोर्टिफिकेशन किलेबंदी यहाँ पर की गई थी, इन्हीं जगहों से आप कह सकते हैं कि सारी चीज़ों को कंट्रोल किया जाता था। जैसे कि यहाँ पर जो व्यापार है या फिर कोई भी और काम हो गया, तो यहाँ पर इन सभी जगहों से इनको कंट्रोल किया जाता था। तो यहाँ पर जो सवाई जय सिंह था, ठीक है, जो अंबर का राजा था, इसने ना एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेटरीज बनवाई थी, जैसे कि एक हमें दिल्ली में, जयपुर में, उज्जैन में, मथुरा में एंड वाराणसी में देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे कि आप अगर जंतर मंतर भी आपने सुना होगा, ठीक है, तो ये जैसे कि ये इसने ही बनवाया था, ठीक है, किसने ने, सवाई जय सिंह ने। अब हम देख लेते हैं सीजिंग इंडिपेंडेंस की यहाँ पर आज़ादी के लिए जो भी यहाँ पर लड़ाइयाँ लड़ी गई मीन्स भी, तो जैसे कि जो भी यहाँ पर आपको विद्रोह देखने को मिल जाते हैं उनके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम द सिक्स की बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि जो पॉलिटिकल कम्युनिटी थी, ठीक है, हमने चैप्टर 8 में देख लिया था कि बहुत सारी जो बैटल्स थी, बहुत सारे जो युद्ध थे, वो जंगें थी, वो लड़ी गई थी, ठीक है, किनके खिलाफ, राजपूत और मुगल जो शासक हुआ करते थे उनके खिलाफ, ठीक है, किनके द्वारा, गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी के द्वारा यहाँ पर बहुत सारी जो लड़ाइयाँ थी वो लड़ी गई थी। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है कि यहाँ पर जो खालसा पंथ था उनकी स्थापना हो गई थी 1699 में, ठीक है। आफ्टर his death कि उनकी मृत्यु के बाद 1708 में इनकी मृत्यु हो गई, तो इन्होंने क्या किया, मुगलों के खिलाफ, ठीक है, खालसा ने इनके मुगलों के खिलाफ विद्रोह कर दिया, ठीक है, अंदर, क्योंकि उस टाइम उस टाइम पर जो नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है, लीडरशिप थी वो किनके पास थी, बंदा बहादुर के पास थी, उस टाइम पर लीडरशिप थी। और इन्होंने क्या कर दिया था कि इन्होंने सॉवरेन रूल की डिक्लेरेशन कर दी थी। और उस टाइम पर उन्होंने ही जो गुरु नानक देव जी और गुरु गोबिंद सिंह जी थी जी थे, उनका, उनके नाम पर इन्होंने सिक्के भी निकाल दिए और उनके नाम पर ही इन्होंने क्या कह दिया कि हाँ भी अब तो हम इस जगह पर ही राज करेंगे, ठीक है। और उन्होंने भी डिक्लेयर कर दिया कि ये हमारा इलाका है। तो इनका कौन कौन सा था, सतलुज और यमुना के बीच वाला जो जो जगह है वो उन्होंने कह दिया कि ये हमारा है, ठीक है। और इन्होंने और इन्होंने उनके खिलाफ युद्ध लड़ना शुरू कर दिया। बट जो बंदा बहादुर जी थे इनको 1715 में पकड़ लिया गया और इनकी हत्या करवा दी गई थी 1716 में, ठीक है ना। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर और भी बहुत सारे आपको एबल लीडर्स देखने को मिल जाते हैं अठारहवीं शताब्दी में कि जो सिख थे उन्होंने अपने आप को एक जत्था हुआ करते थे, ठीक है, एक ग्रुप हुआ करता था जत्था, ठीक है। इसमें इन्होंने अपने आप को कर लिया, ठीक है, कह सकते हैं कि कैटेगराइज कर लिया। बाद में इसी को मिसल का नाम दे दिया गया, ठीक है, बाद में थोड़ा सा चेंज कर दिया गया था। तो ये क्या किया करते थे, मिसल मतलब कि अपने आप को ना कि एक आर्मी टाइप की, ठीक है, अलग-अलग पार्ट्स में बांट लेते थे, अलग-अलग इकाइयों में बांटने के बाद, जैसे कि दल खालसा कहा जाता था, ग्रैंड आर्मी, तो ये सारे मिलकर वहाँ पर युद्ध किया करते थे। तो यहाँ पर एक एंटायर बॉडी हुआ करती थी, जैसे कि ये सभी लोग ना बैसाखी वाले दिन या फिर दिवाली वाले दिन अमृतसर में ना मिला करते थे और जो भी अपनी कह सकते हैं रणनीति या फिर जो भी अपने विचार होते थे, विचारों का एक्सचेंज ये यहीं पर ये किया करते थे, ठीक है। यहाँ पर आपको एक राखी भी देखने को मिलता है। Rakhi was introduced offering protection to the cultivators on the payment of the tax of twenty percent of the produce. कि यहाँ पर इन्होंने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था कि जो भी आपने फसलें उगाई हैं, ठीक है, आपको सिर्फ बीस परसेंटेज है वो आपको फसलों के रूप में यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी, ठीक है ना। जो भी आपने उपज की है तो इसको राखी कहा गया था, ठीक है। और यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो गुरु गोबिंद सिंह जी हुआ करते थे तो इन्होंने इंस्पायर किया सभी को यहाँ पर कि राज with believe that their destinies was to rule, की राज करेगा खालसा, इन्होंने इनका नारा दिया। और इसका मतलब ये था कि जो गॉड हैं वही यहाँ पर राज करेंगे और यहाँ पर और कोई आ नहीं सकता है, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर ये सारी बातें कही थी। और यहाँ पर आपको पता है कि जब यहाँ पर जो अहमद शाह अब्दाली था, ठीक है, who was seized the rich province, की यहाँ पर जो प्रांत था पंजाब का, उसने यहाँ पर उसको क्या कर दिया था, सरहिंद था, ठीक है, वो वाला पार्ट मुगलों से क्या कर लिया था, छीन लिया था, ठीक है। तो उस टाइम पर जो खालसा हुआ करते थे खुद को भी डिक्लेयर कर दिया कि सॉवरेन रूल अब होगा, ठीक है, अब राज करेगा खालसा। इसके बाद सिक्सटीन सिक्सटी, सेवनटीन सिक्सटी फाइव में आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो सिक्के हुआ करते थे किनके नाम के, वहाँ पर ये इसी नाम के यहाँ पर इनको चला दिया गया था, ठीक है। और लोगों को जागरूक किया गया कि हाँ भी अब हम हारने वाले नहीं हैं। और यहाँ पर ये सारी बातें जो हुई थी ये बंदा बहादुर के टाइम पे यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो आपको सिख टेरिटरी देखने को मिलती है अठारहवीं शताब्दी में, इसका धीरे धीरे विस्तार कर दिया गया, ठीक है। महाराजा रणजीत सिंह ने फिर यहाँ पर सभी ग्रुप्स को इकट्ठा किया और इन्होंने जो अपनी कैपिटल थी इसको 1799 में वो स्थापित कर दिया गया था, ठीक है। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं, अब हम बात करते हैं द मराठास की। तो मराठा यहाँ पर जो राज्य हुआ करता था ये एक अनदर पॉलिटिकल रीजन यहाँ पर किंगडम हुआ करता था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शिवाजी थे वो यहाँ पर राज किया करते थे, जो कि 1627 टू लेकर 1618 तक इन्होंने यहाँ पर राज किया और यहाँ पर एक स्टेबल किंगडम था उसका, उसकी यहाँ पर इन्होंने स्थापना की, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी इनकी जो फैमिलीज, जिनका इनको वॉरियर जो फैमिलीज थी, जिनको हम देशमुख कहा करते थे, इनको इनका बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला और इन्हीं के कारण, ठीक है, एक पीजेंट पास्टरिस्ट यहाँ पर एक कुनबीज आपको देखने को मिलते हैं, ग्रुप थे, इनको यहाँ पर इनका बड़ा सपोर्ट मिला शिवाजी को। और यहाँ पर जो शिवाजी थे, इनको यहाँ पर जो फोर्सेस हुआ करती थी, ठीक है, ये अक्सर मुगलों को चैलेंज किया करते थे, चुनौतियाँ यहाँ पर जो पेनिनसुला वाला रीजन है इन पर इनको चुनौतियाँ दिया करते थे। बट यहाँ पर जब शिवाजी की जब मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसके बाद जो मराठा जो राज्य था, ये धीरे धीरे आप कह सकते हैं कि जो चितपवन ब्रह्मा इनका एक शिवाजी का उत्तराधिकारी था जिसको पेशवा के नाम से जाना गया, प्रिंसिपल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है, प्रिंसिपल मिनिस्टर्स, इसका आप कह सकते हैं कि प्रोनाउंसिएशन बनी इसकी, मतलब ये कि इसका मीनिंग ये बना। अब यहाँ पर पूना था, ठीक है, इस टाइम पर मराठा का क्या बना दिया गया था, इसको वहाँ की राजधानी इसे बना दिया गया था, ठीक है। तो पेशवा के अंडर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि बहुत ज़्यादा जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन था उसकी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की गई। और यहाँ पर जो भी ये क्या क्या करते थे, जो भी यहाँ पर आप मुगल देख रहे हैं, ये मुगलों के जो भी आप किलेबंदी हुआ करती थी इनको तो कुछ नहीं करते थे, जो वहाँ के पास वाले जो शहर हुआ करते थे, ठीक है, उन पर ये कब्जे कर लिया करते थे, ठीक है, उनको लूट, इन आप कह सकते हैं कि इनको रेडिंग उनकी वहाँ पर किया करते थे। और यहाँ पर आप और मुगल आर्मी के साथ ये यहाँ पर युद्ध किया करते थे जहाँ पर उनको लड़ाई करने में ज़्यादा फ़ायदा ना हो, ठीक है, उनको मुगलों को वहाँ पर जैसे कि इस लोकेशन पे कि जिस जहाँ से वो ज़्यादा अपनी सेना को बुला ना पाएँ। और 1720 से लेकर सतारह सौ इकसठ तक यहाँ पर आपको देखने को मिलता है जो मराठा एम्पायर था वो धीरे धीरे उसका विस्तार काफ़ी होने लग गया था। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो मालवा और जो गुजरात वाला जो रीजन था इसको कब्जे में ले लिया गया था, ठीक है, from Mughals by the seven seventy twenty, कि Malwa and Gujarat were seized from the Mughals, कि मुगलों से ये वापस ले लिया गया था 1720 में। और 1730 में जो मराठा किंग हुआ करते थे was recognise as a overlord lord of the entire Deccan peninsula, कि इनको मान लिया गया था कि हाँ भी यही इनका यहाँ पर इनको राज करना चाहिए। और यहाँ पर इन्होंने एक कह सकते हैं कि इन्होंने देख लिया कि हाँ भी अब हमारा जो राज है वो अच्छे से चल रहा है, तो उन्होंने एक दो कर हुआ करते थे, ठीक है, कौन सा, एक था चौथ, एक था सरदेशमुखी, ठीक है, ये दो टाइप के कर हुआ करते, टैक्स हुआ करते थे, इनको यहाँ पर लागू करवा दिया था। तो इनको इनके बारे में देख लेते हैं। तो चौथ क्या हुआ करता था, जो भी आपने उत्पादन किया है, ठीक है, जो लैंड रेवेन्यू था, ठीक है, जमींदारों के द्वारा ये आपको लगभग 25% वो देना पड़ता था, ठीक है। जो भी डेक्कन वाला जो रीजन था, बाद में Deccan this was the collected by the Marathas, इनको इनके द्वारा कलेक्ट किया जाता था। और जो सरदेशमुखी था वो था कि 9 से लेकर 10% तक आपने क्या करना है, जो लैंड रेवेन्यू है वो पे करना है, ठीक है, head collector to the Deccan की जो भी आपका आपको जो हेड कलेक्टर होगा उसको आपको ये सारे पैसे यहाँ पर देने पड़ेंगे। और यहाँ पर दिल्ली पर हमला करने के बाद सतारह सौ सैंतीस में जो यहाँ पर जो मराठा थे इनका जो डोमिनेशन था वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लग गया। कहाँ पर? राजस्थान में, पंजाब में और नॉर्थ वाला जो रीजन था, ठीक है, इन तीनों जगह पर इनका जो एक्सपेंशन था वो बढ़ने लग गया। Into Bengal and Orissa is the east, ठीक है, बंगाल, उड़ीसा और ईस्ट में, और कर्नाटका और तमिलनाडु या फिर Telugu countries in the south, ठीक है। तो इन सभी जगहों पर आप कह सकते हैं कि इनका आप कह सकते हैं एक्सपांशन वो बढ़ने लग गया था। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो जो मराठा थे ये सभी से लड़ाइयाँ करते जा रहे थे, बोल बहुत ही ज़्यादा ये लड़ रहे थे। तो सतारह सौ इकसठ में जब पानीपत की जब बैटल हुई, ठीक है, जब पानीपत का युद्ध हुआ तो किसी ने इनकी मदद नहीं की, ठीक है ना। तो इसके कारण आप कह सकते हैं कि यह इनकी यहाँ पर हार हो गई थी। तो ये यहाँ पर एक आपको एक और कम्युनिटी देखने को मिलती है जो जाट्स हुआ करते थे। तो यहाँ पर इनके अंडर जो यहाँ पर एक चौरामन मन नाम का एक पर्सन हुआ करता था, तो इसके अंडर ही यहाँ पर लीडरशिप थी। तो यहाँ पर इन्होंने कब्जा कर लिया था किस पर, कि आप कह सकते हैं कि यहाँ पर राज क्या करते थे, कहाँ पर, दिल्ली में, ठीक है, वेस्ट ऑफ द दिल्ली, और यहाँ इस वाली साइड में लगभग 1680 इसकी बात है ये। तो यहाँ पर इन्होंने डोमिनेट करना शुरू कर दिया, जैसे कि दिल्ली में, आगरा में। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जाट हुआ कौन करते थे, तो ये किसान हुआ करते थे। खेती बाड़ी में इनका आप कह सकते हैं कि बहुत अच्छे से इन्होंने खेती बाड़ी वाला जो प्रोफेशन था उसको अपनाया हुआ था। और यहाँ पर टाउन्स हुआ करते थे जैसे कि पानीपत, बल्लभगढ़, ठीक है। तो यहाँ से इन जो ट्रेडिंग सेंटर था वो धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ने लग गया, ठीक है। इसमें ये डोमिनेट करने लग गए। और सूरजमल के यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सूरजमल था यहाँ का जो किंगडम, तो यहाँ पर जो सूरजमल के अंडर जो यहाँ पर आपको एक किंगडम देखने को मिलता है जो भरतपुर, ठीक है। ये एक स्ट्रॉन्ग स्टेट, एक शक्तिशाली स्टेट बनकर उभरा। और यहाँ पर जो ना, नादिर शाह हुआ करता था दिल्ली में, जब इसने 1739 पर आप कह सकते हैं कि तो नादिर शाह के हमला करने के बाद इसने यहाँ पर लूटना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर जितने भी लोग थे, ठीक है, उन्होंने शरण ले ली। कहाँ पर? उन्होंने शरण ले ली कहीं और जगह पर जाकर, ठीक है ना, वो कहीं और चले गए थे यहाँ से जब नादिर शाह ने दिल्ली पर यहाँ पर हमला किया था। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये भरतपुर में इन्होंने शरण ले ली थी बाकी लोगों ने। तो इनका एक बेटा था जवाहिर शाह, इसने क्या किया, तीस हजार इसके पास खुद की सेना थी, ठीक है। इसने क्या किया, इसने ना बीस हजार तो किसी जो वहाँ पर मराठा हुआ करते थे उनसे सेना ली, और पंद्रह हजार सिख से इन्होंने क्या किया, सेना ली और मुगलों के खिलाफ हल्ला बोल दिया। और यहाँ पर जो भरतपुर फोर्ट है, ठीक है, वो भी यहीं पर बनवाया गया था इसी स्टाइल में, ठीक है, ट्रेडिशनल स्टाइल में। और यहाँ पर जाट हुआ करते थे, इन्होंने एक यहाँ पर गार्डन भी बनवाया हुआ है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं द फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 टू 1794। तो यहाँ पर लोगों को जब देखा यहाँ पर कि यहाँ पर ये मेनली आप सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं कि यहाँ पर ये बात कही गई थी कि जो भी ये रेवोल्यूशन, जो भी क्रांति लाई गई थी, क्यों लाई गई थी कि जो यहाँ पर लोग थे, ठीक है, आपको जो भी मिडिल क्लास जो भी कह सकते हैं कि जो भी किसान थे या फिर शिल्पी जन थे और भी बहुत सारे लोग थे, इन्होंने क्या कहा कि जो आपको यहाँ पर आज़ादी दी जा रही है, जो भी आपको हक दिए जा रहे हैं, ये जन्म सिद्ध नहीं होने चाहिए। मतलब ये कि आपको जन्म से ही कुछ राइट्स दे दिए जाते हैं, ठीक है, कि आप आप ये एक स्पेशल कास्ट से बिलोंग करते हैं या फिर स्पेशल रिलीजन है, इसलिए आपको ज़्यादा अधिकार देने चाहिए। तो इन्होंने इस बात को नकारा और यहाँ पर लोगों ने कहा कि आपको सामान्य रूप से आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए, कानून सभी के लिए समान होना चाहिए। तो इन्होंने ये बात यहाँ पर कही थी, इसी को हम यहाँ पर ये फ्रेंच रेवोल्यूशन कहते हैं। तो ये हमारा चैप्टर था। आपको ये चैप्टर कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। सेशन पसंद आया हो तो उसे लाइक कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो अब हम करेंगे मॉडर्न हिस्ट्री शुरू। कल से कोशिश करेंगे कि हम उसको भी अच्छी तरह से धीरे धीरे कंप्लीट कर लें। तो आप तो आपने हमारे साथ बने रहना है। Thank you so much for watching. God bless you all.